आज मैं कुछ काम से बहार आई थी और काम खतम करते ही में डारेक्ट पहुंची एक रिस्टारॉंट में और यहां बैठकर में अपने दिया ओर्डर का जो है वेट कर रही है क्योंकि मुझे बहुत जोरूं की भूप लगी है जब तक और आता है तब तक सोचा हमने क्या ग्र का कोई मन नहीं था लेकिन इस बीच खाते खाते मुझे बीच-बीच में फोन भी यूज करना पड़ रहा था मेरे काम की वज़े से तो मैं खाना भी खा रही थी और साथ में काम भी कर रही थी लांच करने के बाद मुझे एक और ज़रूरी काम से जाना पड़ा जिसकी वापस आते टाइम मैंने स्कूल और कॉलेज के बच्चों को जो है सडक पर देखा और बाद में मुझे समझ में आया कि वो तिरंगा रैली में उन्होंने पार्टस पेट किया था और 15 ऑगस के लिए कुछ प्रेपरेशन चल रही हैं और जो बच्चे हैं उन्होंने अलग- इसके अलावा गंटागर जो रिसेंटली रेनुवेट हुआ है वहां पर भी बहुत सारी प्रेपरेशन चल रही हैं जो कि मैंने अपने वीडियो में कैप्चर कियें काफी सारे लोग वहां पे आ जा रहे थे और काफी सारे लोग 15 ऑगस की प्रेपरेशन में लगे हुए थ वैली में 15 ऑगस्ट के ओकेजिन पे जगा जगा पे फ्लाइग से वैली को सजाया गया है जैसा कि आप यहां पर भी देख सकते है और वही गंडागर के उपर जो लहराता हुआ तिरंगा जो है वो भी मैंने अपने कैमरा में कैप्चर किया अगर मैं यह कैप्चर नहीं करती है अपने फोन में तो फिर मेरे मेरे मेनी गुलाउफ को कोई मतलब ही नहीं बनता था तो देखा आपने वैली में काफी जोरो शोरो से 15 आउगस की जो है प्रेपरेशन्स चल रही है आप जहां पे रहते हैं वहां कैसे प्रेपरेशन्स चल रहे हैं कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा हमें अच्छा इसके अलावा कुछ लोगों ने अपकार्ज और बाइक्स को भी नाशनल फ्लैग से सजाया था मेरा मेनी व्लोग आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईए थांकियू सो मच पर वाचिंग अनिका व्लोग्स